So hello everyone, welcome to abhimanu IAS। तो एस्पिरेंट स्टूडेंट्स, कैसी चल रही है आपकी UPSC CSAT 2024 की तैयारी? क्योंकि 2023 के पेपर ने काफी कुछ सिखा दिया। देखो, जैसे कि मैं बात कर रहा था, मैं हर, हर क्लास में ना एक ही बात कह रहा हूं कि टारगेट बेस्ड स्टडीज पे जाओ। उसका एक कारण क्या है? उसका एक कारण यह है कि छोटे-छोटे टारगेट्स को पिक करो जहां से क्वेश्चन आपके कंफर्म आने आने। अब ये मत देखो कि नंबर सिस्टम मुझे पूरा करना है, है ना। जैसे रीजनिंग है, रीजनिंग को पकड़िए कि रीजनिंग के कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चन आने आना है। उसी सीरीज में मैंने आज sitting Arrangement का <laughs> पार्ट वन लेके आया हूं, जिसमें हम सर्कुलर एंड ऑपोजिट जो नॉर्थ साउथ वाले केसेस है उसको भी कंसीडर करने वाले हैं। तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं। बिफोर that आपसे एक बात पूछूं कि क्या आप लोग अपने टॉपिक्स को पिक कर पाए हो? क्या अपने टॉपिक्स को आप पिक कर पाए हो कि किस हिसाब से आपको आगे चलना है? क्योंकि जब तक आप टॉपिक्स को पिक नहीं कर पाओगे, आप कैसे पता चलेगा आपको कि कौन-कौन से टॉपिक्स को मुझे पहले टारगेट करना है। क्लियर? देखिए, अगर मैं आपको एक बात बताऊं, अभी भी टाइम है, अगर आपको सिलेबस पूरा करना है, अभी भी बहुत अच्छा टाइम बचा है, अभी आपके पास काफी हेल्दी टाइम बचा है कि अगर अभी भी आप सिलेबस पे फोकस करें, है ना, और आप चाहें कि CSAT की उस दौड़ से बाहर निकल जाएं जो एक दौड़ लगी होगी क्वालिफिकेशन की रेस, तो क्या कर सकते हैं? आपके पास मीडियम क्या है? आपके पास मीडियम है ये बैच। <coughs> देखिए क्या है इस बैच में, टाइमिंग इस बैच की क्या है मेरी, तीन से लेके साढ़े चार। क्लियर? ये बैच तीन से लेके साढ़े चार है, बट हमारी क्लासेस रिज्यूम होती है कब तक? फाइव ओ क्लॉक, फाइव पी एम तक हमारी क्लासेस यहाँ पे रहती हैं। अब देखिए क्या क्या खास है इसमें। सबसे पहली बात, फोर डेज अ वीक, हफ्ते में चार दिन ये मेरे पास बैच है। क्लियर? टोटल लेक्चर्स है मेरे पास एक सौ अस्सी प्लस, यानी अगर मैं बात करूं ए और बी, इसको दो पार्ट में जोड़ा गया। यहाँ पे है नब्बे लेक्चर्स और यहाँ पे क्या है मेरा नाइन्टी प्लस लेक्चर्स। क्लियर? अब देखो जरा नाइन्टी और नाइन्टी प्लस का ही क्या खेल है। ये पहले मैं नाइन्टी प्लस की बात करूंगा जो बी वाले, ठीक है। इसमें ये तीन पॉइंट्स आते हैं मेरे। इसके अंदर पंद्रह प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं स्टूडेंट्स, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मेरे फिफ्टी प्लस, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मेरे थर्टी प्लस। तो ये तीन चीजें यहाँ पे आ रही है मेरे पास। क्लियर? इसमें क्या है देखो, सबसे पहले बताऊं, दोबारा सुनो, प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने आपके पास? पंद्रह प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने आपके पास? फिफ्टी प्लस है। लाइव मेंटरशिप सेशन कितने आपके पास? थर्टी प्लस। तो ये तीन लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं पार्ट बी में। So what about part A? Part A में ऐसा क्या मिल रहा है जो पार्ट बी में नहीं मिल रहा है? यस, एक्चुअली ये हमारा जीरो टू हीरो बैच है। <clears throat> ये क्या है मेरा जीरो टू हीरो बैच है। इसके अंदर क्या है, ये मेरा लाइव बैच है, यानी ये मेरा ऑनलाइन plus offline both है। मतलब चाहे तो आप इसे घर बैठ के भी लगा सकते हैं, चाहे तो ऑफलाइन हमारे हेड सेंटर मोहाली में भी आपके, आप इस, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। एंजॉय वर्ड मैंने क्यों यूज किया, क्योंकि बच्चे एक्चुअली में एंजॉय कर रहे हैं स्टडीज को यहाँ पे, ठीक है। एक अलग मेथड है, बिना प्रेशर के स्टडीज करवाई जा रही है, ठीक है। एक यूनिक अप्रोच के साथ है, बिना किसी प्रेशर को, 2023 के पेपर का कोई प्रेशर नहीं है। अब बच्चे खुद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे हैं। रीजन क्या है, अब थोड़ा टाइम हो चुके हैं, वो काफी सारे टॉपिक्स कर चुके हैं कवर, तो वो कर रहे हैं। तो आप पीछे मत रहिए, आप भी प्लीज काइंडली ज्वाइन कीजिए इस बैच को फॉर आपके CSAT की तैयारी के लिए। क्लियर? देखिए <clears throat> total lecture कितने मेरे पास, 180 प्लस। अब देखो जरा पार्ट ए की बात कर रहे हैं, इसमें क्या आपके पास 90 लेक्चर्स हैं पार्ट ए में, 50 क्वांट के लेक्चर हैं, 25 लॉजिकल के लेक्चर और 15 आपके पास इंग्लिश के लेक्चर मेरे को आपके इसके देखने को मिल रहा है स्टूडेंट्स। क्लियर? तो ये मेरे पास क्या है, दो पार्ट में मैंने तोड़ा हुआ 180 प्लस को, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा जब आप इस बैच को देखेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थोड़ा ज्यादा आपको लेक्चर देखेंगे, रीजन वहां पे आपके वीकली टेस्ट डिस्कशन भी, तो टेस्ट के डिस्कशन भी है वहां पे, तो ध्यान से देखिए उसे। क्लियर? चलिए, कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल करते हुए हिचकिचाइए मत, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। क्लियर? अब देखिए जरा, अब मेरे पास बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो मैं बताने वाला हूँ इस बैच में और क्या क्या मिल रहा है आपको। भाई मेरी वीकली शेड्यूलिंग वगैरह कैसे होती है बताता हूँ। देखो सबसे पहली बात, आपको वीकली शेड्यूल दिखेगा, ठीक है। आपको इसमें क्या दिखेगा, वीकली शेड्यूल दिखेगा। सबसे पहली बात, आपको वहां पे लेक्चर लगा मिलेगा, ठीक है, लेक्चर लगा मिलेगा। तो लेक्चर लगा मिलेगा तो लेक्चर के नीचे दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट मिलने वाली है। सबसे पहले क्या मिलेगी आपको, <coughs> लेक्चर की पीडीएफ। नंबर दो पे क्या मिलेगा, रिसोर्सेस, और नंबर दो पे रिसोर्सेज, नंबर तीन पे क्या मिलेगा, प्रैक्टिस शीट। सबसे पहले लेक्चर की पीडीएफ, नंबर दो पे मिलेंगे रिसोर्सेज, और नंबर तीन पे क्या मिलने वाले स्टूडेंट्स मेरे को, प्रैक्टिस शीट। समझिए अब एक एक करके क्या चीज है। सबसे पहले लेक्चर पीडीएफ। देखो लेक्चर पीडीएफ वो पीडीएफ होगी जो मुझे लेक्चर में आपको करवानी है। कहने का मतलब है, सपोज कीजिए आज मुझे टाइम एंड वर्क करना है, तो टाइम एंड वर्क के जो क्वेश्चन, जो थ्योरिकल पार्ट मुझे करवाना है वो उस पीडीएफ में होगा और वो डेफिनेटली उसके साथ लगी होगी। समझ आ गई बात? ठीक है। नंबर एक, रिसोर्सेज क्या होंगे? रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट होगा जो इंपॉर्टेंट होगा, कुछ थ्योरिकल पार्ट हो सकता है आपके पास, कुछ थ्योरी पार्ट हो सकता है स्टूडेंट्स, और आप बोल सकते हैं कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हो सकते हैं जो चैप्टर को समझने में मेरी मदद करे। नंबर तीन पे आता है प्रैक्टिस शीट। अब ये क्या होगा, प्रैक्टिस शीट बहुत सारे तरह की हो सकती है, बट बेसिकली हम जो प्रैक्टिस शीट आपको, या मैं जो प्रैक्टिस शीट है, रिलेटिव रिस्पेक्टिव टीचर जो आपको प्रैक्टिस शीट देगा वो क्या होगी, जैसे क्वेश्चन मैंने क्लास में कराए वैसे ही सिमिलर मिलते जुलते क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए जाएंगे, 10 से 20, 10 से 15 जितने भी अवेलेबल होंगे, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन the situation कि टॉपिक क्या था, और वो डिस्कस होंगे मेरे पास यहाँ पे। यानी इस 30 मिनट, ये 30 मिनट क्या है मेरे पास, अगर मैं इस 30 मिनट की बात करूं, ये क्या है मेरे पास, ये है मेरे पास डिस्कशन कम डाउट सेशन, कोई भी आप डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज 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 ज्वाइन कीजिए, बहुत अच्छा आपके पास मौका है अभी भी इस बैच को ज्वाइन करने का, ठीक है। चलिए अब एक चीज और, अच्छा एक बात बताओ, हमने वीक में जो लेक्चर किए, तीन से चार लेक्चर हुए हमारे, हमें कैसे पता चलेगा कि उन लेक्चर में हमें कितना समझ आया? इसके लिए भी हमारे पास एक आसान सा समाधान है, हमारा weekly class test. Weekly class test जो होगा हर संडे को एक बजे, जो कब होगा मेरे पास, जो हर संडे को एक बजे ये मेरा वीकली टेस्ट होने वाला है। क्लियर? तो प्लीज इसको अवेल करें बैच को, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और कोई डाउट हो ना, nine five one triple seven one six five one इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप आप इजीली कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है मेरे पास, जैसे मैं बात करूं हमारा व्हाट्सएप ग्रुप जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसे भी आप अवेल कर सकते हैं। क्लियर? चलिए प्लीज इसे ज्वाइन कीजिए। चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जो है sitting Arrangment मेरा। क्लियर? चलिए जी, देखो क्या दिया, P Q R S T U V W, मतलब कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मतलब आठ पर्सन है, ठीक है। Are sitting around the circle and are facing the centre. इसका मतलब देखो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है, मल्टीपल भी बन सकते हैं कि मुझे देखना पड़ेगा कौन कैसे, पहले आठ है तो आठ बना लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो सारे के सारे फेसिंग सेंटर है क्वेश्चन में दिया हुआ। देखो फेसिंग द सेंटर ये बड़ा सा आसान सा मुझे दिया हुआ। देखो क्या दिया सबसे पहले, P is second to right of T. तो अगर मैंने टी को यहां बनाया, ये होपफुली दिख रहा होगा आपको, अगर मैंने टी को यहां बनाया, दिख रहा है, चलो टी को मैं यहां लिख देता हूं टी, ठीक है। P is second to right of T, मतलब पी कहां होगा, यहां होगा। ध्यान से देखिए मैंने क्या किया है, मैंने पहले इनिशियली टी को प्लॉट कर लिया, उसके विद रिस्पेक्ट मैंने पी को प्लॉट कर लिया। Who is neighbour of R and V, R and V का नेबर कौन है, टी, टी यानी आर वी यहां भी हो सकते हैं और आर एंड वी यहां भी हो सकते हैं, ठीक है। तो टी के विद रिस्पेक्ट पी और टी के विद रिस्पेक्ट मैंने किया आर और वी, टी क्या है, आर और वी का नेबर है, तो यहां भी आ सकते हैं, आर भी वहां भी आ सकते हैं, ठीक है। S is not neighbour of P, मतलब भाई एस मेरा यहां पे नहीं आएगा क्योंकि एस का एक नंबर आर और वी में होगा तो दूसरा नेबर ये है, तो एस यहाँ पे नहीं आएगा बिल्कुल भी, ठीक है। ये भी प्लॉट हो गया, ये भी प्लॉट हो गया। V is neighbour of U, देखो अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर वी यहां पे है तो उसके दोनों नेबरिंग हुड ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, मतलब राइट में ये लेफ्ट में ये, तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा मेरे पास, तो यहाँ पे क्या होगा, डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा आर, और मेरे पास यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास? वी, ठीक है। क्या V is neighbour of U, मतलब वी का एक नेबर यू है मेरे पास, ठीक है। Q is not between S and W and W is not between U and S. देखो Q is not between S and W, मतलब S W Q, ये अरेंजमेंट मेरे पास नहीं है। यहाँ तो W यहाँ हो सकता है या S यहाँ हो सकता है, मतलब ये अरेंजमेंट मेरे पास पॉसिबल नहीं है। W is not between U and S, और W जो है मेरा U और S के बीच में नहीं है, बिकॉज U की तो मेरे पास कंफर्म है, क्लियर। अगर मैंने यहां पे देखो S यहां नहीं आ सकता और S मेरा यहां आ सकता है, सोचिए देखिए जरा कि अगर मेरा S यहां नहीं आ सकता, देखो उसने क्या बोला, Q W और S के बीच में नहीं है। अच्छा, अगर S, अगर बाई चांस देखो मैं S यहां लगाता हूं, ठीक है, तो W की पोजीशन नहीं फिक्स हो पा रही मेरे पास, है ना, तो Q यहां पे आ नहीं सकता, तो मेरे पास यहां से कुछ आउटपुट निकल पा रही है। काइंडली एक बार देखिए, ब्रेकआउट कीजिए इसको जरा, सोच के देखिए कि यहां से कुछ मेरे पास ब्रेकआउट निकल रहा है, कुछ हो सकता है, पॉसिबल है। अच्छा एक चीज और देखो जरा, अगर मैं एस को यहां बिठाता हूं, देखिए अगर मैंने एस को यहां बिठाया, ठीक है, अच्छा Q is not between W and S, अगर W को मैं यहां बिठाऊं और Q को यहां बिठा लूं, ये देखो ये कुछ लगा साफ सुथरा सा आपको, S W और Q ये मेरे पास ऐसे बैठेंगे, क्लियर। अब देखो जरा ये वाले देखो, Q W और S के बीच में नहीं, Q W और S के बीच में बिल्कुल नहीं, W U और S के बीच में नहीं, तो डेफिनेटली U और S मेरे पास साथ ही आएंगे जब भी मेरे पास ये कंडीशन बनेगी। तो एक बार काइंडली इसको चेक कीजिए, फिर आगे चलते हैं। चलिए अब मुझे क्या दे, who is opposite to U, तो U कहां पे है, U के ऑपोजिट में क्या बैठा है मेरे पास, P, option number B is the right answer, clear. तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूले channel as well as the video. बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। चलो बेसिकली थे तो इसके तीन चार पार्ट, मैं सिर्फ अरेंजमेंट के लिए क्वेश्चन लिया है, अरेंजमेंट से मेरा काम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी आपने किया, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, A B C D E are sitting on a bench. अच्छा जी, हमें नहीं पता, एक पोजीशन है, दो पोजीशन है, तीन पोजीशन है, चार पोजीशन और पांचवी। ये कौन कौन दिया भाई, ए दिया है, बी दिया है, सी दिया, डी दिया और ई दिया, मुझे पांच दिए, clear. A sitting next to B, देखो अब मेरी बात सुनना जरा, एक बार ध्यान रखिए, मुझे A sitting next to B का मतलब क्या है, मतलब अगर इधर से है ए तो बी ऐसे होगा। नेक्स्ट अगर ए मेरा मैं यहां से देख रहा हूं, ये राइट और ये, ये लेफ्ट राइट की बात करें, अगर ए यहां पे तो बी ऐसे, तो मुझे देखना पड़ेगा उसकी डिमांड क्या है कि वो किस साइड से बोल रहा है मुझे, क्योंकि और कुछ हिंट डेफिनेटली दिया हुआ इसमें, ठीक है। अच्छा, वो A is sitting next to B and C is sitting next to D, तो सी डी ऐसे भी हो सकता है, पहले सी ऐसे हो अच्छा C is sitting next to D, यहाँ से ऐसे हो गया, और अगर डी ऐसे है तो सी ऐसे हो गया, ठीक है। देखेंगे भाई कौन सी पोजीशन है, अभी मुझे पोजीशन नहीं पता है, लेफ्ट से बोल रहा है कि राइट से बोल रहा है, तो दोनों पोजीशन है फिक्स हो सकते हैं। D is not sitting with E who is on the left of the bench. अच्छा, मतलब अगर ई लेफ्ट में है तो यहाँ पे डी मेरे पास नहीं है, ध्यान रखिए। <coughs> डी और सी साथ में, ए और बी साथ में, बस इतना मुझे पता है, इतना मुझे पता है। पहले तो पोजीशन फिक्स करते हैं। C in the second position from the right, भाई सी क्या है मेरे पास, सेकंड पोजीशन पे राइट से राइट हो गया, और ये मेरे पास लेफ्ट हो गया, क्लियर। सी मेरे पास सेकंड है लेफ्ट से, चलिए ओ सॉरी राइट से, ठीक है। A is to the right of B, अब मुझे पता चल गया ए क्या है, बी के राइट में है, मतलब बी ऐसे है और ए ऐसे है। उसने कंफर्म बोला था कि A is sitting next to B, यानी मेरे पास एक पोजीशन फिक्स होगी बी ए, और मेरे पास दो पोजीशन एक ही बची है, बी ए बचा हुआ डी कहां पे होगा, ये कंफर्म। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन था जो भी मैंने आपको करवाया। प्लीज इसे नोट कीजिए, फिर देखते हैं क्वेश्चन क्या है, क्लियर। क्योंकि मेरे को नहीं फिक्स थी पोजीशंस कि वो लेफ्ट से बोल रहा है राइट, क्योंकि अगर आप प्री प्रिडिक्शन कर लोगे ना कि हाँ ये ऐसा ही है, जरूरी थोड़ा ना इधर से भी तो बोल सकते हैं। अगर वो मुझे लाइन ना देता ना कि क्या नाम है ए आर सिटिंग टुगेदर, एक तो ये वाली और C is to the second to right position from the A is to the right of B, अगर वो ये ना देता ना, जब कंफ्यूजन होते दो केस बना के देखने पड़ सकते थे हमें, क्लियर। चलिए होपफुली उसने दिया था। अब क्या बोला है, in which position A is sitting, A कहां सीट, ए कहां है, between B and C, option number B is the right answer, clear. तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए channel as well as the video, clear. बहुत शानदार क्वेश्चन है, बहुत। चलिए जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मेरे पास दो अलग अलग रोज वाला है, जहां तक लग रहा है बिल्कुल जी वही है क्या इसके मेरे पास, बिल्कुल है। चलो कोशिश तो करूंगा कि यहीं पे आ जाए मेरे पास, ताकि A B C D E are five man sitting the link facing to south, मतलब मेरे पास ये है एक दो एक दो तीन चार पांच ऐसे, ठीक है। और यहां पे ऊपर कौन है, ए बी सी, ये ऊपर है, और नीचे क्या है, एम एन ओ पी क्यू, ये नीचे है मेरे पास, ठीक है। ये मैं, ये मेंस है और ये लेडीज है, ठीक है। चलो B is to the just left of D. B देखो, अगर मेरे पास, मैं आपको एक बात बता दूं, ध्यान से सुनना, अगर फेसिंग नॉर्थ है तो ये राइट लेफ्ट, ठीक है। अगर फेसिंग साउथ है तो ये क्या हो जाएगा राइट, और ये क्या हो जाएगा लेफ्ट। क्वेश्चन में क्या दिया आपको, देखो अब मेरे को क्या दिया, फेसिंग साउथ वाले की बात हो रही है वो, B is just next to left of D, मतलब डी ऐसे है और बी ऐसे है।
समझ आ गई बात? ये दो तीन पॉइंट है आपको अच्छे से याद रखने पड़ेंगे कि डी और बी की जो पोजीशन है वो किस हिसाब से मैंने ली हुई है, ठीक है। राइट लेफ्ट लेफ्ट राइट से आपको इसको कॉम्बिनेशन को देखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा नेक्स्ट क्या बोला मेरे पास, C and N are diagonal opposite to each other. इसका मतलब सी अगर, एक मिनट सॉरी, अगर एन यहां पे है तो सी यहां है, ठीक है, अगर एन यहां पे है तो सी यहां पे। डायगोनल ऑपोजिट का सीधा सा मतलब ये होगा मेरे पास, दो मेरे को ठीक ठीक पोजीशंस मिल गई, ठीक है। And B who is next to D, मतलब बी जो है मेरे पास क्यू के ऑपोजिट है, बी जो है क्यू के ऑपोजिट है मेरे पास, इसको मैं थोड़ा सा मिटा दूं, बी जो है क्यू के ऑपोजिट है। C and N are opposite to each other. E is opposite O, O who is just next to M. अच्छा, E is opposite to O, वैसे ई आएगा कहां पे? चलो ई क्या है मेरे पास, ऑपोजिट टू ओ है, who is just next to M, मतलब एम कहां हो सकता है मेरे पास, एम ऐसे हो सकता है राइट में इसकी, हाँ जी, क्या एम ऐसे हो सकता है? बिल्कुल, मतलब मेरे को एम और ओ की पोजीशन पता चल गई और यहां से ई से कोई रिलेशनशिप मिल रहा है, अब अभी मुझे नहीं पता भैया क्या है क्या नहीं है, ठीक है। P is just to the left of Q, P is just left of Q, मतलब ये क्यू है और इसका लेफ्ट क्या होगा पी, बिकॉज नीचे वाली जो पोजीशन है वो सारी, ये भी मेरे पास फिक्स है और ये भी मेरे पास फिक्स है, ठीक है। Is opposite to D, P का ऑपोजिट क्या है मेरे पास डी, यहां पे डी है कुछ, कोई फिक्स नहीं है। M is at the one end of the line, M है वन एंड पे। चलो केस देखते हैं, मैं एम को यहां बनाता हूं, मैं एम को यहां बनाता हूं, मैंने एम को बनाया यहां पे, ठीक है। एम को अगर यहां बनाया तो मेरे पास ये क्या आ गया, ओ आ गया, और पी यहां पे आ गया और क्यू यहां पे आ गया। सेकंड लाइन क्या थी मेरी, M N O P Q, बना के देखते हैं, वरना अगर ये नहीं बना तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एन यहां पे और यहां पे, ठीक है। एम इज वन एंड, मतलब एम किसी वन एंड पे। अब देखो ऑपोजिट क्या था, ओ के ऑपोजिट क्या था मेरे पास, ई, पी के ऑपोजिट क्या था मेरे पास, डी। अच्छा जी, अगर ये एन आ गया, सॉरी एन आ गया, अगर ये एन आ गया तो सी आ गया मेरे पास यहाँ पे। अच्छा और मेरे पास क्या बच गया, कौन सी कौन सी पोजीशन रहेगी, ए बी, बी के ऑपोजिट क्यू था, क्यू यहाँ था और ये था यहाँ पे, बिकॉज ये भी मेरे को दिया गया, ठीक है। डी और बी एक साथ, एक मिनट, बी और Q, sorry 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 sorry, D और बी यहाँ पे बी आएगा।
यहाँ पे आएगा बी, क्योंकि मेरे पास बी और डी की पोजीशन थी। यस, अब देखो B is to the just next left of D, ठीक है जी, लेफ्ट हो गया। C and N diagonal opposite, C और एन डायगोनल ऑपोजिट हो गए। E is opposite to A, अब देखो E is opposite to O, E is opposite to O who is just right of M, M के राइट में ओ, क्योंकि वो ई की बात नहीं कर सकता, वो ओ और एम की बात करेगा, ये भी सही होगा। P is just to the left of Q, P is just left of Q, बिल्कुल सही, फेसिंग नॉर्थ है। Is opposite to D, is opposite to D, वो पी की बात करें, एम is one and, बिल्कुल बिल्कुल सही बना मेरा ए टू जेड, मैंने दो बार क्रॉस चेक भी कर लिया। तो काइंडली इसको देखिए, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, क्या है जल्दी से नोट कर लीजिए इसको प्लीज। तो जब भी आप sitting Arrangment का ऐसा क्वेश्चन करें ना, वैसे आपको भी पाँच वाला शायद मेरे हिसाब से अब तक आया नहीं है, अगर आए तो बस कंडीशन फॉलो अप होनी चाहिए और कुछ नहीं बचा। देखिए क्या दिया, क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या दिया। Who is sitting third to the right of O, भाई ओ के थर्ड राइट में, ओ के थर्ड राइट में कौन है मेरे पास, ओ के थर्ड राइट में कौन है मेरे पास। चलिए, if B shifted to place of E, अब एक बार मैं बना लूँ क्या क्या दिया वो देखो, यही बना लेता हूँ मैं एक बार, एक दो तीन चार पाँच। चलिए देखेंगे मेरे पास क्या था पहली रो में, C E D B A, C E D B A, यहाँ था एम, यहाँ था एम, यहाँ था मेरे पास एन, इतना तो याद है मुझे। O P Q, O P Q. अच्छा चलो क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास, चलो B is shifted to place of E, मतलब यहाँ पे आ गया ई और यहाँ पे आ गया मेरे पास B. The E is shifted to place of Q, एक मिनट एक मिनट, मतलब नई पोजीशन ई की ये है। अच्छा नेक्स्ट क्या बोल रहा हूँ, E shifted to Q, E is shifted to Q, B is shifted to place of E, एक minute, B is shifted to place of E, मतलब बी यहाँ पे है। अच्छा E is shifted to Q, मतलब ई यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये ब्लैक वाली ओल्ड है और ये रेड वाली न्यू पोजीशंस है। Q shifted to B, Q shifted to B और क्यू चला गया मेरे पास यहाँ पे, ठीक है। ऑपोजिट टू ओ, ओ के ऑपोजिट में कौन है फिर मेरे पास, then who is opposite to O, Who is opposite to O? आना चाहिए बी, बट बी तो ऑप्शन में है नहीं है। Let me check it. Okay, इसमें एक्चुअली पूछा क्या है, मैंने सिर्फ इतना पढ़ा, opposite to opposite to, then who is will be second to left of O के ऑपोजिट है, इसका सेकंड लेफ्ट में कौन है, ऑप्शन नंबर ए क्यू। क्लियर? तो थोड़ा सा था कंफ्यूजिंग बट हमने कर लिया। क्लियर? चलिए, which of the following diagonal opposite, कौन से मेरे पास, क्या मेरे पास डायगोनल ऑपोजिट कौन है मेरे पास बेसिकली यहाँ पे एम और A, M and A M, M A या A M is the right answer. Clear? चलिए, बहुत अच्छा question. Next, six girls are sitting in a circle facing the centre of the circle. P Q R S T V. T is between, T is not between Q and S, मतलब T is not between Q and S, मतलब T Q S, Q S ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, but some other one. P is next to left of V, P is next to left of V, R is four to the right of P, one two three four, मतलब आर आ गया यहाँ पे। अच्छा, इतने ही इंफॉर्मेशन दी है मेरे को सिर्फ, अरे भैया बहुत बढ़िया, मतलब टी क्यू एस के बीच में नहीं है, मतलब देखो बिटवीन तो कहाँ आ सकता है मेरे पास, अगर मेरे पास, अच्छा दोबारा पढ़ेंगे, T is between, T is not between Q and S but some other one. अच्छा, बट मुझे P is next to left of V, R is four to right of P, R is four to right of P. Interesting one. Q S को कहाँ प्लॉट करोगे? देखो क्यू एस, क्यू एस का कुछ नहीं पता, क्यू एस, क्यू एस का कुछ नहीं पता, बट उसने एक बात बोल दी मेरे को कि मेरे पास जो टी है वो क्यू एस के बीच में नहीं है, T is between, T is not between Q and S, तो टी क्यू और एस के बीच में, वैसे अगर टी में देखूँ ना वो क्यू एस के बीच में प्लॉट हो भी नहीं सकता। P is to the next of left of V, but उसने एक बात बोली मुझे, यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कुछ डेटा मिसिंग है, but someone others, someone other, मतलब क्यू और एस के बीच में कोई तो है। देखो उसने क्या बोला समझो, T is not between Q and S but some other one, इसका मतलब क्यू और एस के बीच में कोई ना कोई है, इसका मतलब क्यू और एस क्या है, पड़ोसी नहीं है, उनके बीच में कोई है। एक ही पोजीशन बैठती है क्यू एंड एस के लिए। देखो अगर मैं क्यू और एस को यहां बिठाऊं, क्यू एस मुझे नहीं पता क्या है, करके देखता हूं क्यू एस सम अदर, तो क्या टी आ सकता है? बिल्कुल। देखो दो से दो लाइन की स्टेटमेंट थी बट बिल्कुल कंफ्यूजिंग, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। क्या दिया है देखो दोबारा देखो, T is not between Q and S, सिर्फ दो लाइन की स्टेटमेंट और पूरा डायग्राम बनाना है इस पे। इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा।
Six girls are sitting facing to the centre of the circle, सही है भाई, बिल्कुल सही है। अच्छा, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? S is just next to right of R, possible हो सकता है। क्यू एंड एस की अगर पोजीशन ऐसा हो, no true. T is just to the right of V, R is second to left of T, R is second to left, P is second to the right of R, P is, देखो मेरे पास ये वाली कंडीशन फुलफिल नहीं है। रीजन क्या है? मुझे क्यू और एस की ना पोजीशन ही नहीं पता, ठीक है। क्यू एस की पोजीशन जब तक मेरे को नहीं पता मैं नहीं बता पाऊंगा, क्लियर। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। चलो, if P and R interchange their position then which of the following pair will sit together. मतलब क्या दिया है, P and R interchange their position. भाई पी और आर ने इंटरचेंज कर ली पोजीशन, मतलब आर यहाँ पे, पी यहाँ पे, यहाँ पे क्यू एस, यहाँ पे क्यू एस, यहाँ पे टी है और यहाँ पे वी है। हो गया। कौन सा भाई साथ बैठेगा देखें जरा, आर टी पी वी, क्या आर टी साथ में है? आर टी नहीं, आर टी साथ में नहीं है, पहला गलत हो गया। दूसरा क्या, बी ओ, एक minute, R T P V, R T P V, P V भी साथ में नहीं है। V T, V T, yes, नहीं भी चेंज होता जब भी वी टी साथ ही बैठा रहता है। Q V, Q V, Q V, तो answer is option number C, V T will sit together. Let me check once again, V T अगर नहीं भी चेंज हो रहा तो ना आर वी, जब भी वी टी साथ ही बैठे थे। चलिए, तो प्लीज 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 थोड़ा सा ध्यान रखिए जो चीजें मैंने थोड़ी सी बताई हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि जो मेरा लाइव बैच चल रहा है उसकी टाइमिंग क्या है, तीन से साढ़े चार, क्लियर। आपको फोर डेज अभी क्लासेस मिल रहे हैं स्टूडेंट्स, टोटल 180 प्लस लेक्चर्स हैं, 90 है आपके पास, 50 क्वांट के, 25 लॉजिकल के और 15 आपके पास इंग्लिश के लेक्चर्स हैं, ठीक है। पार्ट बी की बात करो, प्रीवियस ईयर लेक्चर्स 15 है आपके पास, MCQ practice session 50, MCQ practice session 50 plus है, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने आपके पास 30 प्लस। मैं अभी भी कह रहा हूँ तीन चार हजार में कोर्स लेना है सौ बार ले लो, बट क्या वो फ्रूटफुल होगा? क्या एक साल की मेहनत को वर्थ कर पाएगा वो? कुछ सोच के देखिए, कुछ तो अलग है, इतने लेक्चर हैं तो कम से कम 100 प्लस के लिए जा रहे हैं हम, हम कोई क्वालिफिकेशन की रेस में नहीं भाग रहे हैं, काइंडली याद रखिए इस बात को, क्लियर। तो हम कुछ अलग कर रहे हैं, कुछ नया कर रहे हैं स्टूडेंट्स, क्लियर। चलिए व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, प्लीज ज्वाइन कीजिए। नेक्स्ट मैं बात करूंगा मेरी टारगेट बेस्ड स्टडीज के लिए, तो बोल रहा हूँ ना टारगेट बेस्ड स्टडीज, उसका सबसे जो स्ट्रॉन्ग पिलर है ना, वो क्या है मेरा? माइक्रो कोर्स। क्योंकि सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको उस चैप्टर को टारगेट करना पड़ेगा जिसको आपको करना है। जैसे मैं sitting Arrangment की बात करूं, मैं रैंकिंग एंड ऑर्डर की बात करूं, क्लियर। रैंकिंग एंड ऑर्डर में भी हम sitting Arrangment को एक बार इंक्लूड कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती, क्लियर। अलग से भी देख लेते हैं इसको। या मैं सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन की बात करूं, क्लियर। ये सारे वो चैप्टर हैं जो आसान है। आपका सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन सिंप्लीफिकेशन की बात करूं 15 से 16% आता है, बट बहुत आसान है। बोर्ड मास के क्वेश्चंस आ जाएंगे आपको, रेशियो फ्रैक्शन के पूछ लेगा, ठीक है, इससे ज्यादा क्या पूछ सकते हैं। तो कैसे आप स्टार्ट करेंगे, आपको पहले टारगेट चूज करना पड़ा, वो कैसे लगेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए, प्रीवियस ईयर पेपर को एनालिसिस करते, वहां से आप टारगेट चूज करोगे। कैसे टारगेट चूज करोगे देखो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लीज देख लीजिए। जैसे मैं बात करूं, सबसे पहले चूज एग्जाम, हमारे सिविल सर्विस सेट, ठीक है। देखिए जैसे सारे सब्सक्रिप्शन यहाँ दिए हैं, यहाँ वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज हैं, यहाँ पे माइक्रो पर्सन है, Micro Courses हैं, ठीक है। यहाँ पे 10 दिन का मोबाइल नंबर डालिए और इजीली अवेल करवाइए अपना कोर्स, मतलब रजिस्टर करना और आप फ्री डेमो के लिए अवेल होंगे। कैसे बताता हूँ सारी चीज़ वन बाय वन आप। सबसे पहले math and mental ability, logical reasoning and analytical ability की बात करेंगे। यहाँ पे देखिए पूरा बंडल 2653 का है, बट पजल टेस्ट की बात करें, देखिए पजल टेस्ट कितना आ रहा है आपके पास, 20% से ज्यादा। तो 17 लेक्चर्स हैं, टू सिर्फ और सिर्फ 247 में। हिसाब करके देखना कितने रुपए का एक लेक्चर पड़ा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। यहाँ पे वेब नोट्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी है। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, क्लियर। वेब नोट्स में क्या होगा, वेब नोट्स में आपकी थ्योरी हो सकती है, जैसे मैंने बताया जो रिसोर्सेज का काम वही स्टूडेंट्स वेब नोट्स का काम, क्लियर। जैसे रैंकिंग एंड ऑर्डर हो गया आपका, स्टेटमेंट कंक्लूजन हो गया, डायरेक्शन सेंस हो गया, syllogism, cube, dash, coding, decoding, blood relation, data sufficiency, ठीक है, आपका कैलेंडर हो गया, वेन डायग्राम हो गया, या आपका sitting Arrangment. जैसे sitting Arrangement की बात करूं 2 से 3% आ रही है, यानी एक क्वेश्चन तकरीबन तकरीबन आता है और बहुत हल्के लेवल का आता है। ये जो मैंने क्वेश्चन करवाए ना बहुत ज्यादा लेवल के थे, बट आपको sitting Arrangement बहुत हल्के लेवल का आता है, यानी एक क्वेश्चन तकरीबन तकरीबन आ रहा है, तो 2.5 मार्क्स आपके पक्के हो गए। कितने में, सिर्फ और सिर्फ 187 रुपीज में, क्लियर। जिसमें 6 लेक्चर दिए, 2 वेब नोट्स और 450 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हुए, जिसमें क्या है 6 मिनट का ट्रायल फ्री दिया हुआ, देखिए और एंजॉय कीजिए, क्लियर। तो इस तरीके से आप अपनी पढ़ाई को, अपना जो कंटेंट है उसे इजी बना सकते हैं। कैसे, Micro Courses के थ्रू अपने टारगेट पे स्टडीज करके। इसी तरीके से हर एक चैप्टर का माइक्रो कोर्स हमें दिया हुआ है, उसे प्लीज अवेल कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे फुल कोर्स का लिंक, Micro Course का लिंक और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। क्लियर है? देखो मैं आपको एक बात बताऊं, सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है, ज्यादा नहीं बताऊंगा। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने स्मार्ट पढ़ाई की, हार्डवर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी किया। कहने का मतलब क्या, जैसे मैं बात करूं स्पर्श की, अर्नव की, जतिन की, दिव्या की, सृष्टि, आमिर, जितने भी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे सब रैंक होल्डर्स हैं दो हज़ार बाईस के। क्या रीजन था? इन्होंने टारगेट बेस्ड स्टडीज को फॉलो किया एंड में इन्होंने भी वो चैप्टर चुने जहां से इजीली आसानी से क्वेश्चन बन सकते हैं। क्लियर? तो आप भी टॉपर्स की तरह सोचिए और जुड़िए abhimanu IAS से, लिंक दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you students, और प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए।